पश्चिम उत्तपरदेश में भाजपा को कड़ी चुनोती सपा और रालोद गडबंदन ही दे सकता है। और ऐसे में समाजवधी पार्टी और राष्टी लोगड़ में गडबंदन तै है। थानबंड केराना विदान सबा सीट हैं। 2017 के चुनाओं में केराना सीट पर सपा जीती थी और अन्याट पर भाजपा ने जीत दर्च की थी। जालोद सपा गडबंदन को लेकर तमाम चर्चा हो रही है। कोई कहरा आए कि अभी पेंच है तो कोई कहरा आए कि जल्द गोजना हो जाएगी। हाला की गडबंदन ते है सूतरों से जानकारी मिल रही है कि दोनों जीलों की नो सीट में से पाँच पर सपा और चार पर आरेल्डी चुनाओ लड़ेगी। कौन सी सीट किस दल पर आ सकती है इस पर भी चर्चा करते हैं। सूतरों के नुसार सामली, खतोली, मीरापुड, पुरकाजी सीट रालोध को मिल सकती है। वहीं सपा के पास मुझफर नगर, सदर, कैराना, ठानवोन, चर्तावल, बुड़ाना सीट रह सकती है। किनी कार्णों से अगर बुड़ाना सीट रालोध को मिली तो सामली सदर सीट सपा बर जाएगी। हालकि सामली के रालोध पर रहने के ही अधिक चांस है। सीटों का बटवारा इस तरह से किया जा रहा है कि सपा कारेकरताओं का मनोबल भी नए गिरे। कुछ सीटों पर केराना उप्चनाव फोर्मिला भी अपनाया जा सकता है। यानि कि परत्यासी एक दलका और सिंबल दूसरे दलका। अब बात करते हैं कि गड़बंदन से टिकट किसका होगा। तमाम दाविदारों के दावे हैं कि उनका टिकट पका है लेकिन इस बार अखिले स्यादा हों या जैन चोदरी एक-एक सिट पर कोई रिस्क नहीं लेना चाहते हैं। अखिले स्यादाव जीलों के नेताओं से स्यासी समिकरिन के संबन्द में लगातार बात कर रहे हैं लेकिन वह फीडबेक सिर्फ ले रहे हैं और अपनी और से जादा कुछ नहीं कह रहे हैं। यह स्थेथी जैन चोदरी की भी है। कांग्रेस से गढ़बन्दन में रालोत को बहुत अधिक सिर्फ चुनाओ में मिल सकती हैं लेकिन कांग्रेस के पास फोट बैंग नहीं हैं। ऐसे में गड़बंदन का रालोद को कोई लाब भी नहीं होगा। इसलिए जैन्द कॉंग्रेस से गड़बंदन पर साफ इंकार कर रहे हैं। 2019 में सपा बसपा रालोद का गड़बंदन था लेकिन परिणाम भागपा के पक्स में थे। अब 2019 से लेकर अब तक सियासी तस्वीर काफी बदली है। किसान आंदोरन का लाब भी सबसे अधिक जैन्द चोधरी यानि रास्टे लोगदल को है।